एक दुर्भागे पूर्ण दिन, एक आदमी एक साहसपूर्ण यात्रा पर निकला, जो कठिन पहाडी इलाके में जा रही थी. उसे नहीं पता था कि एक सरल चूक उसे एक गहरे खाई में गिरा देगी. जैसा जैसा वह तालाब की तरफ गिरा, उसकी जिन्दगी संकट की धार पकड़ने ने उसे बचा लिया. अंधेरे में बेबस, गहरी खाई की खाई की खामोशी में अकेले ट्रैप के भय की जानकारी हो गई. कोई है क्या? मदद. उसकी हालाद की चीख खाई की दीवारों को चुनौती देती रही, उसे भयभीत करने वाली खामोशी में सिमट गई. हर पल के साथ उसे अधिक चिंता महसूस हो रही थी. जीवन संकट से अधिक गंभीर हो रहा था. उसकी हताशा के बीच, उसकी आत्मा में भगवान पर विश्वास की एक धीमी याद आई. साहस जुटा कर वह खुदा से जोड़दार पुकार उठा, दिव्य सहारा चाहता. अनपेक्षित रूप से स्पष्ट आवाज ने शांती को तोड़ कर कहा, मैं यहां हूँ. अटूट धैरे से आवाज ने अधिक सुन्योजित तरीके से पुना कहा, मैं यहां हूँ. अपनी पकड़ छोड़ो, मैं तुम्हें सुरक्षा दूँगा. वह अपने विकल्पों पर सोचते समय अपने मन को घेर लेता है. वह फिर से बुला रहता, उसकी आवाज कांप रही थी. क्या यहां और कोई नहीं है? मदद करो, मनुष्य अपने विश्वास और भय से जूँचता रहा, जिससे तनाव बढ़ता गया. इस रोमान्चक कहानी का अंतरद्वनी सबसे अधिक गहरी है, कि भगवान पर भरोसा करने से जीवन की सबसे भयानक परिस्थितियों में भी हमें निर्दिष्ट चुनौतियों से बाहर निकल सकते हैं. हर निर्णय भार होता है, हर पल रहस्य में लटकता है जब मनुष्य अपने भाग्ये के साथ चूँचता है.